बच्चो अभी आपने एक प्रमेई की रूप में ये सिद्ध किया कि किसी समानांतर चत्रभुज की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है यानि उसकी सम्मुक भुजाओं का प्रत्तेक जोड़ा आपस में बराबर होता है ये अभी आपने सिद्ध किया यदि इसकी उल्टी बात कहे जाए यदि आपको ये दिया जाए कि किसी चतरभुज के आमने सामने की भुजाये हैं बराबर हैं तो क्या वो चतरभुज भी समनांतर चतरभुज होगा ये एक सवाल है जिसे हम यहाँ पर पहले वाले प्रमे के विलोम के रूप में देखते है और इसे हमने क्रमांग दिया है 11.3 यहाँ पर एक कथन है कि यदि एक चतरभुज की सम्मख भुजाओं का प्रते युग में बराबर है तो वह एक समानांतर चतरभुज होता है तो चलिए देखें इस कथन को हम सिद्ध करने कोशिश करते हैं और आप देख रहे हैं कि आप एक चतरभुज है जिसमें एक गुल है कि सम्मुख भुजाओं का प्रते युग में बराबर है हमें सिद्ध करना है कि A B C D एक समानांतर चतरभुज है और हमें दिया हुआ है दिया है कि इस शतरभुज में आपने सामने के भुजाओं के जोड़े बराबर है यानि A B बराबर D C A B बराबर D C और A D बराबर B C A D बराबर B C यह हमें दिया हुआ है जो इस कथन में मौदूद है तो हमें सिद्ध करना है कि चतरभुज A B C D चतरभुज A B C D एक समानता चतरभुज है समानता चतरभुज है आईए जिस तरह से हमने पहले रशनाएं की थी ठीक उसी तरह से एक और रशना करते हैं हम इस चतरभुज का एक विकर्ण खीशते हैं जिसे A C हम कहेंगे तो हम बिंदू A और बिंदू C जो चतरभुज के शिर्ष हैं इन्हें आपस मिला दें यह हमने एक कटी हुई लाइन से कटी हुई रिखा से A और C की मिलाया जो इक विकर्ण A C के रशना करता है जैसे हमने विकर्ण A C खीचा वैसे ही यह चतरभुज दो तरभुजो में बढ़ गया अब इन दोनों तरभुजों में हम देखें क्या यह तरभुज सर्वांगसम है यह अब इसे सर्वांगसम सिद्ध करते हैं तो आप यह कह सकते हैं कि इनके संगत कोण भी हापस में बराबर होंगे और संगत कोणों के आधार पर आप सिद्ध कर पाएंगे कि यदि संगत कोण एकांतर कोण बनाते हैं और बराबर हैं तो एकांतर कोण बनाने वाली भुजाएं एक दूसरे के समरांतर होंगी इस तरक का उप्यों करते हुए हम आगे बढ़ेंगे तो चलिए हमने इस विकर्ण के द्वारा चत्रभूज ABCD को दो त्रिभूजों ABC और ACD में बाट लिया तो हम त्रिभूज ABC और त्रिभूज ACD में देखेंगे ACD में इन दोनों त्रिभूजों में दिया क्या है हमें हमें दिया है कि AB और DC बराबर है तो लिखे हम AB बराबर DC ये दिया हुआ है ये दिया गया है और दूसरी चीज़ हमें दी गई है कि AD बराबर BC पहले इसको लिखें BC को BC बराबर AD और तीसरी भूज़ा AC दोनों त्रिभूजों में वपस्तित है तो हम लिख लें AC बराबर AC ये तीन कथन है जिन पर आप गौर करें पहले दो कथन भूज़ाओं से संबंदित है जो हमें दिये हुए है कि बराबर है भूज़ा AB बराबर भूज़ा DC ये हमें दिया गया था इसी त्रिभूज की भूज़ा BC भूज़ा AD के बराबर ये भी दिया हुआ था और जो हमने रशना की थी AC की वो दोनों त्रिभूजों में वपस्तित है और इसलिए हम AC बराबर AC कह सकते हैं इन तीन नो कत्नों के आधार पर आप result निकाल सकते हैं इसे लिख लें आप दो कत्न दिये हुए हैं और एक रच्छना से हम को मिला एनं सकते हैं कि दोनों त्रफुज सर्वांग समय यानि संगत कोण बराबर रहें और यह तो िनने दिश्वान साकालते हैं आट ऊ Capital पितए वाट दिखते हैं ग्राइध यह तो फीर्व को ब्यूंस सवानों, जो एक अंतर कोड की रशना करनी वापस में समणांतर होंगी तो हम लिखेंगे कि चूकि सर्वांग समत्र भूज है तो उनके संगत अवे बराबर होंगे तो ये कोड जिसे आप कोड़ DAC पढ़ सकते हैं चूकि कोड़ DAC D A C यानि ये वाला कोण बराबर है इस कोण के जिससे आप B C A कह सकते हैं कोण B C A के ये सरवांग समता के गोण समय प्राप्त हुआ अच्छो कि ये दोनों कोण इस तीर्यक रेखा और रेखा B C और A D से निर्मित हो रहे हैं तो एक आंतर कोण है ये हम लिख लएए एक आंतर कोण है और बराबर है इससे सिद्ध होगा कि जिन भुजाओं से इसकी रशना हो रही यानि भुजा B C और भुजा A D समानांतर है इसलिए आप लिख सकते हैं कि A D समानांतर है B C के ठीक इसी तरह हम देखिए इस कोण के बारे हम बात करें और इस कोण को देखें तो पहले त्रिभूच का ये कोण दूसरे त्रिभूच के इस कोण के बराबर है इसे हम दो चाप से प्रदर्शित करें तो ये कोण इस कोण के बराबर है और ये इन दोनों रेखाओं को तीरक रखा A, C काटने से निर्मित हो रहा है और चुकि ये दोनों कोण आपसे बराबर है एक अंतर कोण है और बराबर है इसलिए आप कह सकते हैं कि A, B और समन अंतर होगा D, C के तो फिर से हम लिख लें कि पुना चुकि कोण B, A, C बराबर है इस कोण के जैसे आप D, C, A कह सकते हैं कोण D, C, A के और ये बराबर एक अंतर कोण है समन एक अंतर कोण है तो अब लिख लें एक अंतर कोण है और समन है बराबर हैं समान है इसलिए इन्हें बनाने वाली जो भुजाए हैं जिसे आप A B और D C कह सकते हैं तो आप लिख सकते हैं कि A B समनांतर है D C के तो आप देखिए पहली बार आपने प्रूफ किया कि A D समनांतर B C है AD सम्मुख भुजा BC है यानि ये वाली भुजा अपने सम्मुख भुजा इस भुजा BC के सम्मान अंतर है और यहां आप कहा रहे हैं कि AB सम्मान अंतर है DC के AB सम्मान अंतर है अपने सम्मुख भुजा DC के तो आप देख पार हैं कि चतरभूच A, B, C, D में सम्मुख भूजाए ही है parts और सम्मुख की परभाश सम्मुख भूजाओं के जोड़े दोनों जोड़े यदि आपस में सम्मुख तो वो चतरभूच सम्म숙 होगा तो इन दोनों कत्नों के आधार पर आप परणाम में कह सकते हैं कि चतरभूज A, B, C, D समानतर चतरभूज है समानतर चतरभूज है यह आपका कथन सिद्ध हुआ तो आपके पास दो चीज़ें मिल गई आपने समानतर चतरभूज के परभाशा से पहले है जान लिया था यह किसी चतरभूज की आपने सामने की भुजाओं के दोनों जोड़े समानतर हैं तो वो चतरभूज समानतर चतरभूज होता है और अब ही आपने पाया कि यदि किसी चतरभूज की आपने सामने की भुजाएं आपस से बराबर हैं दोनों जोड़ी यदि बराबर हैं तुल्ले हैं तब भी वो चत्रभुज समानांता चत्रभुज होता है ये बहुत ही महत्रपुन परिणाम है जो आगे कई जगों पर हमारी मदद करेगा चत्रभुज के संबंद में समानांता चत्रभुज के संबंद में गोड़ों को समझन में और सिद्ध करने में